भारतीय टीम के क्रिकेटर और तेज गेंदबाज mukesh kumar ने Chhapra की रहने वाली Divya सिंह के साथ शादी करने के बाद gopalganj में Reception किया है। सदर प्रखंड के काकड़कुंड गांव में Reception कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। ऑस्ट्रेलिया से हुई टी ट्वेंटी सीरीज में टीम इंडिया को अपनी बेहतर गेंदबाजी से जिताने के बाद mukesh kumar reception में पहुंचे थे। इस दौरान गांव के लोगों ने उनका फूलों से जमकर स्वागत किया। अट्ठाईस नवंबर को हुई शादी के बाद Reception के दौरान पहली बार mukesh kumar मीडिया से बातचीत करते हुए अपनी Love Story को बयां करते हुए दिखे। cricketer mukesh kumar ने कहा कि जिनके साथ शुरू से था, आज उसी के साथ शादी करके जिंदगी की नई पारी की शुरुआत कर रहे हैं। Divya सिंह के साथ mukesh kumar ने शादी करके खुशी जाहिर की। mukesh kumar ने साउथ अफ्रीका के साथ होने वाले मैच के बारे में भी जानकारी देते हुए कहा कि तीनों सीरीज में उनका चयन किया गया है। कल टीम इंडिया के सभी खिलाड़ी बेंगलुरु पहुंचेंगे और वहां से साउथ अफ्रीका के लिए रवाना होंगे। उन्होंने कहा कि साउथ अफ्रीका में मैच शुरू होने से पहले कोच उन्हें कई जानकारियां देंगे और खिलाड़ी भी Cricket पिच और विकेट स्थल का मुआयना करेंगे। gopalganj में बेहतर खेल मैदान खोलने की मंजूरी मिलने पर gopalganj के डीएम डॉक्टर नवल किशोर चौधरी और एसपी स्वर्ण प्रभात की mukesh kumar ने तारीफ करते हुए उन्हें बधाई दी। Reception में डीएम और एसपी के अलावा जिले भर से बड़ी संख्या में Cricket प्रशंसक पहुंचे हुए थे। cricketer mukesh kumar सदर प्रखंड के काकड़कुंड गांव के ही रहने वाले स्वर्गीय काशीनाथ सिंह और मालती देवी के पुत्र हैं। mukesh kumar के पिता कोलकाता में टैक्सी ड्राइवर का काम करते थे। कड़ी मेहनत और लगन के साथ cricketer mukesh kumar ने Cricket खेल और गांव की गलियों से होते होते आज अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी बन चुके हैं। mukesh kumar को पिछले साल ही आईपीएल के ऑक्शन में दिल्ली कैपिटल्स ने पाँच करोड़ रुपए में खरीदा था। इसके बाद से mukesh kumar का अंतर्राष्ट्रीय टीम में चयन हुआ। तीन दिसंबर को हुए श्रीलंका के बीच घरेलू टी ट्वेंटी श्रृंखला मैच में mukesh kumar ने बेहतर प्रदर्शन कर तीन विकेट लिए और टीम इंडिया को जीत दिलाई थी। mukesh kumar ने कुछ महीने पहले ही Divya सिंह के साथ gopalganj में सगाई की थी। Divya सिंह Chhapra के बनियापुर के बेरुई गांव निवासी सुरेश सिंह की पुत्री है और उनके बड़े भाई की साली है। खूबसूरती के मामले में Divya सिंह का जवाब नहीं है। शादी के बाद Reception में लहंगा में नजर आई Divya सिंह किसी अभिनेत्री से कम नहीं लग रही थी। Divya और मुकेश की शादी अट्ठाईस नवंबर को गोरखपुर में धूमधाम से हुई थी।
आ, अच्छा फील हो रहा है और जिनके साथ स्टार्टिंग से रहा है उन्हीं के साथ मैं आज आ, दूसरी पारी स्टार्ट किया हूँ और मैच भी आगे अच्छा खेलूँगा मैं इनके साथ।
इनके बधाई हो, बधाई हो सर।
खेलने जाएंगे क्या कहेंगे उसके लिए?
आ, उसके लिए प्रिपरेशन चल रहा है। हमारे जितने भी कोच है अब आ, कल बेंगलोर में मिलेंगे हम लोग, वहाँ से फिर फ़्लाइट पकड़ के जाएंगे। तो वहाँ जो होगा साउथ अफ्रीका में, वहाँ जाके हम लोग रणनीति तैयार करेंगे, वहाँ का विकेट देखेंगे, पिच देखेंगे, फिर उसके बाद से कौन क्या कर रहा है, क्या कर नहीं कर रहा है, वो सब आ, हम लोग इकट्ठा करेंगे आ, और उसके बाद से मैच खेलेंगे।
अच्छा, कल जो मैच खेल कर आए, जिता कर आए हैं शादी के बाद, तीन
तीन विकेट लिए वो भी
तीन विकेट भी लिए।
विकेट लिए हैं।
अठारह अठारहवा दो विकेट लगातार लिए।
नहीं, आ, वो था सिचुएशन, या तो मुझे लास्ट ओवर करना पड़ता या तो पहले। तो सूर्या भाई ने जो सही समझा मुझे दिया और मैंने उस पर खरा, मतलब उनको ऑनेस्टली ऑनेस्टली से अपना काम करके दिया।
gopalganj के हैं, gopalganj के लिए कुछ कहिए।
आ, gopalganj बहुत ही अच्छा है, यहाँ पे पला बड़ा हूँ, पैदा हुआ हूँ, यहाँ पे खेला भी हूँ और gopalganj बहुत ही उन्नति कर रहा है। और हमारे जो सर डीएम सर है, एसपी सर है, ये लोग के अंडर में काफ़ी सुधार आया हुआ है। तो thanks बोलना चाहूँगा कि इतने अच्छे आ, से संभाल के रखा हुआ है हमारे डिस्ट्रिक्ट को। Thank you so much.
Cricket के लिए कुछ कहेंगे, gopalganj को कुछ मिले?
Cricket जहाँ तक मैं, मेरे कान में आवाज़ आया कि मतलब सुनाई दिया कुछ दिन पहले से कि सर स्टेडियम ओपन कर रहे हैं, तो इसके लिए मैं सर को तहे दिल से thanks बोलना चाहूँगा, क्योंकि इस, इस डिस्ट्रिक्ट के लड़के इधर उधर बहुत ज़्यादा ज़्यादा जाते हैं खेलने के लिए, उनके पास बड़ा ग्राउंड नहीं है खेलने के लिए। तो अगर ये स्टेडियम बन जाता है तो हाँ, यहाँ के बच्चों के लिए बहुत ही मतलब भविष्य उज्जवल रहेगा।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।